Vande Mataram. How are you all of you? I'm very good and I hope you also are very good and safe. So last video में हमने कुछ ऑब्जर्वेशन किया था, कुछ पिक्चर्स का और कुछ क्वेश्चन आंसर्स लिखे थे और मैंने आपको कुछ प्राइमरी ड्यूटीज़ के बारे में लिखने को बोला था ना। I hope कि आपने अच्छे से कंप्लीट कर लिया होगा। अभी ये जो पोर्शन है ये है पब्लिक प्रॉपर्टी। पब्लिक प्रॉपर्टी आपने नाम सुना ही होगा, अगर नाम नहीं सुना है ना तो आपने ये कहीं ना कहीं देखी होगी, कहीं ना कहीं आपने इसका यूज़ किया होगा, है ना। तो मैं बात कर रही हूँ जाहिर मिलकत यानी कि प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी यानी कि कोई कुछ मिलकत, ओके। और ऐसी प्रॉपर्टी कि जो हमने नहीं बनाई है लेकिन फिर भी हम उसका यूज़ करते हैं, वो गवर्नमेंट हमें प्रोवाइड करती है और सारी लोकल पब्लिक्स उसका यूज़ करती है, उसको हम बोलेंगे पब्लिक प्रॉपर्टी। शुरू करते हैं पैराग्राफ से। There are many things in our villages और स्ट्रीट्स। अभी ये हमारे गांव में और हमारे जो गलियों में जहाँ पे हम रहते हैं वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती है। They are our facilities. वो क्या है? हमारी फैसिलिटीज़। बहुत सारी चीज़ यानी कि कहीं पे कोई गार्डन होता है, कोई पार्क होता है, कोई टेम्पल, मस्जिद, फिर कोई पंचायत घर, बहुत सारी ऐसी चीज़ होते हैं, bus station, railway station, right. This such facilities which are not owned by any individual but are used by everyone. जैसे कि मैंने आपको आगे बताया कि ये सारी फैसिलिटीज़ जिसको कोई बनाता नहीं है, किसी पर्टिकुलर किसी, अ, व्यक्तिगत किसी इंसान ने पर्सनली उसको नहीं बनाया लेकिन उसका यूज़ तो हम सब करते हैं। Such properties are called public properties. और ऐसी सारी जो प्रॉपर्टीज़ होते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? Public property. तो यहाँ पे आपको पब्लिक प्रॉपर्टी की डेफिनेशन दी गई है, जहाँ यहाँ से शुरू करते हैं। Such facilities which are not owned by any individual but are used by everyone, such properties are called public properties. यानी कि कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जिसको कोई पर्टिकुलर पर्सन नहीं बनाता है लेकिन उसका यूज़ सब लोग करते हैं, ओके, उसको हम बोलेंगे public property. Given below are the picture of such public properties which may also be found in your village. अभी यहाँ पे हमें गांव का छोटा सा प्यारा सा पिक्चर दिया गया है, आप देख सकते हो। यहाँ पे ऊपर से शुरुआत करते हो, ओके। तो यहाँ पे कुछ मॉस्क, एक मस्जिद दी है, यहाँ पे एक रिवर है, ये पार्क है, टेम्पल है, बहुत सारे घर है। I think ये स्कूल है। यहाँ पे देखो फ्लैग, ये स्कूल है तो स्कूल भी पब्लिक प्रॉपर्टी। उसके बाद ये मॉस्क मस्जिद, उसके बाद ये गार्डन, ये टेम्पल, राइट। और नीचे, नीचे भी यहाँ पे, अ, देखो ये, अ, गांव का जो चौराहा है वहाँ पे सब बैठते हैं, ये सब बोलते हैं ना, ये भी एक पब्लिक प्रॉपर्टी है। यहाँ पे बहुत सारे घर है जहाँ पे लोग रहते होंगे और यहाँ पे भी एक टेम्पल है। तो यहाँ पे हमने बहुत सारी पब्लिक प्रॉपर्टी देखी, ओके।
यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आंसर्स है। Which are the public properties and public properties in your surroundings. अभी पब्लिक प्रॉपर्टी कितनी है, तो कुछ बस है, रेलवेज है, एयरवेज है, ये सब हमारी पब्लिक प्रॉपर्टीज़ है। ओके, उसके बाद कुछ पार्क, स्ट्रीट्स, लाइब्रेरीज, टेम्पल्स, ये सब पब्लिक प्रॉपर्टी है। उसके बाद कोई गवर्नमेंट बिल्डिंग्स होती है, पंचायत घर होता है, ग्राम पंचायत होता है, ये सब पब्लिक प्रॉपर्टी है जिसका हम यूज़ करते हैं। तो पब्लिक प्रॉपर्टी में मैंने यहाँ पे लिखा है पार्क्स, स्ट्रीट्स एंड लाइब्रेरीज, और एक यहाँ पे बाकी है जो आपको फाउंड करके खुद से लिखनी है। ओके, तो यहाँ पे क्या लिखना था, which are the public properties. Public property के हमें यहाँ पे एग्जाम्पल्स देने थे, उसके नाम लिखने थे। मैंने लिखा है पार्क, स्ट्रीट्स एंड लाइब्रेरीज, और आपको एक फाउंड करके यहाँ पे लिखनी है। ओके, अभी सेकंड है public properties in your surroundings, यानी कि आपके आजू बाजू में कौन सी ऐसी पब्लिक प्रॉपर्टी है। तो मैंने यहाँ पे लिखा है पार्क, क्योंकि मेरे यहाँ पे आजू बाजू में एक पार्क है अच्छा सा, लाइब्रेरीज और टेंपल, मंदिर भी है और एक लाइब्रेरी भी है। तो आपके घर के आजू बाजू में जो कुछ भी हो पब्लिक प्रॉपर्टी, वो आपको यहाँ पे लिखनी है। ओके, अभी यहाँ पे इट इज़ ट्रू, उसमें कुछ मज़ेदार बात, इंफॉर्मेशन है हमारे लिए जानने की बात। ओके, देखते हैं। हैंड वॉशिंग डे, यानी कि हैंड वॉशिंग डे, जैसे योगा डे होता है, इंडिपेंडेंस डे होता है, बहुत सारे डेज होते हैं ना, उसी तरह से एक डे है जिसका नाम है हैंड वॉशिंग डे। तो कब सेलिब्रेट होता है? Fifteenth October is celebrated as hand washing day. Dirty hands can cause many disease. तो फिफ्टीन अक्टूबर को हम हैंड वॉशिंग डे मनाते हैं और dirty hands can cause many disease, यानी कि जो गंदे हाथ होते हैं वो बहुत सारे रोगों की जड़ होता है। वो उसकी उसकी वजह से क्या होता है, हम बीमारियों का शिकार बनते हैं। तो हैंड वॉश कैसे करने हैं, यहाँ पे बहुत सारे स्टेप्स दिए गए। देखो, पहले आ, कोई हैंड वॉश लिया है हाथ में, उसके बाद फिंगर्स को ऐसे रब करना है, उसके बाद थंब को क्लीन करना है, उसके बाद हमारी जो अंडर राइट वाला पार्ट होता है, हाथ वाला, ये वाला पाम जिसको हम बोलते हैं, वो क्लीन, उसको उसको भी क्लीन करना है। और उसके बाद हाथ को अच्छे से पानी से धो के उसके बाद हमें टॉवेल से, रुमाल से, नैपकिन से, कहीं से भी उसको ड्राई करना है। ओके, तो ये हैंड वॉशिंग डे है। और अभी जो कोरोना की सिचुएशन है उसमें हमें अच्छे से हैंड वॉश करने चाहिए, राइट, ताकि हम भी सेफ रहे और हमारे फैमिली मेम्बर भी सेफ रहे। ओके, अभी यहाँ पे आगे फिर से एक ऑब्जर्वेशन, यानी कि एक कुछ हमें पिक्चर्स दिए हैं, उसकी मदद से हमें क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट करने हैं। तो यहाँ पे जो पहला पिक्चर है, यहाँ पे एक लेडी है जो सड़क के ऊपर अपनी घर के बाजू बाजू में जहाँ पे वो रहती है तो वो गली में कचरा फेंक रही है। और दूसरी ही लेडी है, विलेज का पिक्चर है, यहाँ पे देखो रबिश बिन, यानी कि एक रबिश यानी कि कचरा, तो ये जो डस्टबिन है उसमें वो कचरा डाल रही है और उसके आजू बाजू का सब क्लीन है और यहाँ पे सब कुछ गंदा है। तो फर्स्ट पिक्चर में रॉन्ग क्या है कि जो लड़की है वो कचरा, ये जो लेडी है वो कचरा रोड के ऊपर फेंक रही है। और यहाँ पे रॉन्ग राइट क्या है कि जो लेडी है वो कचरा डस्टबिन में डाल रही है। और यहाँ पे देखो ये जो है वो वाटर वेस्ट आउट कर रही है, वेस्टेज वाटर है ना उसको ऐसे ही सड़कों के ऊपर निकाल रही है। उसके बाद यहाँ पे जो है नर्स और डॉक्टर है वो इसी मरीज की अच्छे से इलाज कर रहा है। तो यहाँ पे ये दोनों जो है ना वो नेगेटिव थिंकिंग से और ये दोनों पॉजिटिव आंसर्स है, पॉजिटिव थिंकिंग से। ओके, तो नीचे क्वेश्चन आंसर्स दिए हैं। अभी हमारे क्वेश्चन आंसर्स थोड़े से कोई कोई क्वेश्चन आंसर्स बड़े हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे ऐसे लाइन खींच के रखी है ताकि हम क्वेश्चन आंसर्स लिख सके, क्योंकि हमें दोनों पिक्चर्स के क्वेश्चन आंसर यहाँ पे कवर करने हैं। ओके, पहला है what is good in both the pictures. अब ये दोनों पिक्चर्स में गुड अच्छी बात क्या है, तो आंसर आएगा कि पहला जो पिक्चर है उसमें जो लेडी है वो कचरा डस्टबिन में डालती है और दूसरे पिक्चर में नर्स एंड डॉक्टर है वो पेशेंट को अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं, राइट। तो मैंने यहाँ पे आंसर लिखा है nurse and doctors treating patient, right. और नर्स और डॉक्टर जो है वो मरीज का इलाज कर रहे हैं। और women is throwing garbage in a dustbin. और जो ये जो लेडी है वो जो डस्टबिन है, यहाँ पे आप ऊपर देख सकते हो कि मैंने पॉजिटिव थिंग्स कौन कौन से लिखवाए थे, ये वाले कि जो लेडी है वो कचरा है जो ड, कच, वो गार्बेज है वो डस्टबिन में डाल रही है और नर्स एंड डॉक्टर दोनों मरीज का अच्छे से इलाज कर रहे हैं। सेकंड क्वेश्चन है what is wrong in both the picture. अभी ये दोनों पिक्चर में रॉन्ग क्या है, तो नेगेटिव थिंग्स मैंने क्या टिक करवाया था, ये दोनों कि ये जो विमेन है वो गार्बेज रोड के ऊपर फेंक रही है और दूसरा जो है जो वेस्ट वाटर जो होता है वेस्टेज वाटर वो डिस्पोज कर रही है कहाँ पे, रोड के ऊपर, गली के ऊपर। तो आंसर आएगा A woman is throwing garbage on a street and a woman is disposing water on street. अभी हम दोनों ऐसे बहुत बड़ा आंसर नहीं लिख सकते in first picture in second picture, ये मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है क्योंकि ये फिर इसमें समाएगा नहीं, इसलिए डायरेक्टली आंसर्स हम लिखेंगे। ओके, सेकंड क्वेश्चन है where do you dispose of the rubbish of your house. अभी आप अपने घर का कचरा कहाँ पे डालेंगे, ऑब्वियसली हम डस्टबिन में ही डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे लिखा है we dispose rubbish of our house in dustbin. Okay, हम हमारे घर का कचरा ऑब्वियसली डस्टबिन में ही डालेंगे। What is the arrangement for the disposal of street rubbish. अभी रोड के ऊपर जो कचरा होता है उसको हम उसका क्या अरेंजमेंट करेंगे, तो अभी हमारे यहाँ पे सोसाइटी में या तो फिर कहीं पे भी रहते तो म्यूनसिपालिटी वाले आते होंगे या तो फिर हमारे कुछ पर्सनल कामदार हमने रखे होते हैं, एम्प्लॉय होते हैं जो स्वीपर होते हैं, कचरा निकालने वाले, कचरा ले जाने वाले, वो क्या करते हैं कि कचरा जो होता है ना वो स्ट्रीट और उन सबको ऐसे क्लीन करते हैं। उसके बाद वो उनके पास एक गार्बेज कार्ट होता है, उसके अंदर वो सारा कचरा भर लेते हैं। ओके, तो आंसर लिखा है a sweeper cleans our street and take away garbage in garbage cart, यानी कि जो कचरे उठाने वाले जो लोग होते हैं हमारे यहाँ पे, या तो फिर कोई एम्प्लॉय होते हैं, वो क्या करते हैं कि कचरा होता है उसको पहले स्ट्रीट को क्लीन करेंगे और सारा कचरा जो है वो गार्बेज कार्ट में डाल देंगे। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है where do you release dirty water of your house. आप अपने घर का गंदा पानी कहाँ पे डालते हो? तो हम ड्रेनेज में डालते हैं, कोई वॉश बेसिन में, उसके बाद कहीं पे भी हम पानी ऐसे ही रोड पे खुला नहीं जाने देते हैं, सबकी मतलब ड्रेनेज में ही जाता है। ओके, तो आंसर लिखा है we release dirty water in our drainage, यानी कि we release dirty water in our drainage, हम हमारे घर का गंदा पानी गटरों में जाने देते हैं। ओके, तो आज हमने बहुत सारे क्वेश्चन आंसर्स पिक्चर्स लर्न किए। उसके बाद का पोर्शन है वो नेक्स्ट वीडियो में हम लर्न करेंगे। ओके, वंदे मातरम।